नमस्कार, स्वागत करता हूं कुंभ लगन और कुंभ राशि वाले जनवरी माह का संपूर्ण मासिक राशिफल लेकर के। मैं आपको बताऊंगा कि जनवरी माह में किन क्षेत्र वालों के लिए और किन किन क्षेत्रों में आपको विशेष सफलताओं के योग बनेंगे, जीवन के किस दिशाओं में एक उपलब्धियां प्राप्त होंगी। साथ में क्योंकि यह नया वर्ष का शुरुआत है और नया वर्ष का पहला महीना का भी शुरुआत है, तो दो हज़ार इक्कीस का आपको हार्दिक बधाई। ईश्वर आपकी संपूर्ण मनोकामनाओं को पूर्ण करे, मैं ईश्वर से यही कामना करता हूं, आप हर लक्ष्य को पूर्ण करें। प्रिय कुंभ लग्न और कुंभ राशि वाले, जब जनवरी माह दो हज़ार इक्कीस का पहला महीना का शुरुआत होगा तो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण योगों के साथ में प्रारंभ हो रहा है। पहला देखिए क्या है कि सूर्य और बुध आय स्थान में बैठ करके बुध आदित्य योग की उत्पत्ति किए हुए हैं, जो आपके आय की स्थितियों को और सरकारी कर्म क्षेत्रों में सुदृढ़ता लाने का प्रयास करेगा। गुरु और शनि का नीच भंग राज्यों की स्थिति बनी हुई है, जो आपको व्यर्थ के खर्च से बचाने का प्रयास कर रहा है और परिवार के लोगों से सहयोग और नौकरियों में स्थिरताओं की स्थितियों को बनाने का पूर्णता प्रयास कर रहा है। इसके अलावा जो है बुध के द्वारा नवम पंचम राज्य की उत्पत्ति पांच जनवरी से लेकर के पच्चीस जनवरी के मध्य में बना हुआ है, जो आपको कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियों में जैसे कि धन की प्राप्ति और झगड़े झंझट, कोर्ट केस और ससुराल पक्ष से स्थितियों में कुछ सुधारता के उम्मीद को रखता है और स्वास्थ्य संबंधित भी कुछ अच्छी उपलब्धियों को यह प्राप्त करवाएगा। महीने का शुरुआत में तीन महत्वपूर्ण ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र चार जनवरी से चले जाएंगे वृश्चिक राशि को छोड़कर के धनु राशि में, और धनु राशि बृहस्पति की राशि है, फिर भी शुक्र बलवान रहेगा क्योंकि शुक्र आपकी कुंडली में भाग्येश है। भाग्येश कहीं भी विराजमान हो जाए सुफल ही देता है। ज्योतिष शास्त्र का यह सीधा जो है विश्लेषण है। पांच जनवरी से बुध जो है वह मकर राशि में विराजमान हो जाएंगे, जहां पे गुरु और शनि पहले से विराजमान हैं, और चौदह जनवरी से ग्रहों का राजा सूर्य भी जो है वह मकर राशि में चले जाएंगे और सूर्य के ऊपर जो है षडाष्टक दोष की भी लग जाएंगे। तो इसका संपूर्ण विश्लेषण मैं आपको बताता हूं। प्रारंभ करता हूं कर्म क्षेत्र से। प्रिय कुंभ लगन और कुंभ राशि वाले, कर्म क्षेत्र का स्वामी मंगल अपनी राशि में पराक्रम क्षेत्र में विराजमान है और कर्म क्षेत्र में चार जनवरी तक शुक्र भी विराजमान है और वहां पे ऑलरेडी वृश्चिक राशि का यानी मित्र की राशि का केतु भी विराजमान है। तो नए उपलब्धियां और नए व्यापार के अच्छे अवसर प्रारंभ होंगे। जिन लोगों को अपने सीनियर और बॉस से मतभेद की स्थितियां चल रही थी उसमें सुधार आने की संभावनाएं उत्पन्न हो जाएंगी।
कर्म क्षेत्र का स्वामी अपने कारकत्व स्थान और अपनी राशि में बैठा हुआ है, जिस कारण से जो है आपको विदेश यात्राओं से रिलेटेड और जिनकी नौकरियों में स्थिरताएं लग गई थी उनसे रिलेटेड, सरकारी कर्मकाज वालों से रिलेटेड सभी प्रकार के क्षेत्र में सफलताओं के योग को मंगल अवश्य प्रबल करेगा। क्योंकि मंगल जो है प्रशासनिक क्षेत्र, सेनानायक क्षेत्र, अग्निशामक क्षेत्र, क्रिकेट से रिलेटेड लेकर के टोटल खेल कूद से रिलेटेड और इसके अलावा जो है प्रॉपर्टी, कोयला, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों को सीधा रिप्रेजेंट करता है। तो इन सभी क्षेत्र वालों के लिए शुभ और लाभकारी योग बनेंगे। यानी जो भी व्यक्ति सेना से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे थे या सेना से रिलेटेड थे, टर्मिनेशन या किसी प्रकार की बाधाएं हुई थी, वह दूर हो जाएंगी। इसके अलावा जो है कर्म क्षेत्र का केतु बहुत ही शुभ पोजीशन पे है, तो जो व्यक्ति मेडिकल के क्षेत्र में सर्जन है, जो व्यक्ति गुटखा नशीले पदार्थ से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है और साथ में जो व्यक्ति खुफिया एजेंसी से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, आपके लिए महीना अत्यधिक शुभ और लाभकारी रहेगा। सूर्य जो है चौदह जनवरी तक धनु राशि में रहेंगे। धनु राशि इनकी मित्र की राशि, बृहस्पति की राशि है। तो चौदह जनवरी तक सरकारी कर्म क्षेत्र वालों के लिए मेडिकल इक्विपमेंट से रिलेटेड, डॉक्टरी से रिलेटेड, कांच के संबंधित, कपड़े से रिलेटेड वस्तुओं के लिए अच्छे योग बनते हैं। साथ में जो व्यक्ति कृषि से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में भी है उनके लिए भी एक अच्छे योग बनते हैं, क्योंकि सूर्य डायरेक्ट सरकार है। तो जितने भी सरकारी कर्म क्षेत्र वाले लोग हैं, मैं आपको स्पष्ट तौर पर यह बताना चाहूंगा कि सूर्य जो है चौदह जनवरी से चले जाएंगे मकर राशि में। जब यह मकर राशि में जाएंगे, शनि के साथ इनका षडाष्टक दोष लगेगा, तो चौदह जनवरी के बाद इन सभी क्षेत्र वालों को समस्याएं होंगी और चौदह जनवरी के बाद सरकारी कर्म क्षेत्र वालों के लिए थोड़ी सी परेशानियों की संभावनाएं बन सकती हैं, नौकरियों में थोड़ी सी अस्थिरताएं या परेशानियां बन सकती हैं। तो आपको सरकारी कर्म क्षेत्र में हेतु चौदह जनवरी से पूरे महीना तक सावधान रहने की स्थिति में आपको बोलता हूं। इसके अलावा शनि बहुत ही अच्छे पोजीशन पे है, स्व राशि का है और लगन के भी अधिपति है, तो पूरे महीने आपको कोयला से रिलेटेड, ट्रांसपोर्टिंग से रिलेटेड, बड़े बड़े मशीनरी से रिलेटेड, कारखाने फैक्ट्री से रिलेटेड, पेट्रोलियम पदार्थ से रिलेटेड, चमड़े से रिलेटेड, बिल्डिंग मटेरियल्स, इसके अलावा जो है हार्डवेयर से रिलेटेड, मतलब लोहे से रिलेटेड कर्म क्षेत्र वालों के लिए और प्रॉपर्टी का जो डीलिंग करते हैं उन क्षेत्र वालों के लिए यह समय अत्यधिक शुभ और लाभकारी निश्चित तौर पर रहेगा। जो व्यक्ति मीडिया से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, जो व्यक्ति फैशन डिजाइनिंग से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, restaurant, hotels, fooding, export import, इन सभी क्षेत्रों से कर्म क्षेत्र में रिलेटेड है, जो ब्यूटी पार्लर एंड स्पा और होटल मैनेजमेंट भी करके रखे हैं, आप लोगों के लिए जो है यह महीना अत्यधिक शुभ और लाभकारी रहने वाला है, क्योंकि यह भाग्येश भी है और शुक्र जो है चले जाएंगे चार जनवरी से धनु राशि में। तो इन सभी क्षेत्र वालों के लिए प्रमोशन, पदोन्नति के साथ में उच्च संभावनाएं भी प्रारंभ होंगी और इन सभी क्षेत्र वालों के लिए विदेशों से रिलेटेड कंसाइनमेंट बहुत ही अच्छे ऑर्डर्स भी आएंगे, यह स्पष्ट तौर पर प्रतीत भी होता है।
बृहस्पति गुरु के साथ नीच भंग राज्यों की, बृहस्पति शनि के साथ नीच भंग राज्यों की स्थितियों में बैठा हुआ है। तो जब यह नीच भंग राज्यों के साथ बैठा हुआ है और बृहस्पति आपकी कुंडली के द्वितीय स्थान में भी है, तो जो व्यक्ति शिक्षण संस्थान से जुड़े हुए हैं, आयुर्वेदिक काम से रिलेटेड जुड़े हुए हैं, स्पिरिचुअल से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, खाद बीज से रिलेटेड, लॉयर, जस्टिस और साथ में जो है महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण संस्थाओं से जुड़े हुए हैं, जो सरकारी हो या गैर सरकारी हो, आप लोगों के लिए पूरा महीना अत्यधिक शुभ और लाभकारी रहेगा, परंतु खर्च के योग्यता में थोड़ी सी कमी अवश्य करके रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि पूरे महीने राहु की स्थिति थोड़ी सी असामान्य रहने की, लेकिन क्योंकि चार जनवरी से शुक्र आय स्थान में जाएगा तो राहु के प्रबलता में वृद्धि होगी। अतः शेयर मार्केट, स्टॉक ट्रेडिंग, वित्तीय स्थितियां और साथ में जुआ, लॉटरी, सट्टा, शराब, इन सभी क्षेत्र वालों के लिए, पॉलिटिशियन, आप सभी लोगों के लिए जो है निश्चित तौर पे चार जनवरी के बाद योग अच्छे प्रारंभ होते हैं। अगर धन की बात मैं करना चाहूं तो आय स्थान के बृहस्पति नीच भंग राज्यों की उत्पत्ति किए हुए हैं, जो इस महीने विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट और विदेश जाने की संभावनाओं में निश्चित तौर पर वृद्धि करेगा। चार जनवरी से शुक्र जब आय स्थान में चले जाएंगे तो विदेशी संबंधित अन्य क्षेत्रों में आपके लाभ के योग निश्चित तौर पर बनेंगे। महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पे यह भी समझना है, क्योंकि बुध भी आय स्थान में बैठे हुए हैं, तो जो भी व्यक्ति मैनेजमेंट से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, अकाउंट से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, जो नए व्यापार को प्रारंभ करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए जो है चार जनवरी के बाद थोड़े सी परेशानियां चलेंगी, क्योंकि बुध जो है चार जनवरी को ही जो है रात्रि के समय मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जिसका पूर्णता प्रभाव पांच जनवरी से चलना प्रारंभ हो जाएगा। यानी यह महीना निश्चित तौर पे जो है मैनेजमेंट वालों लोगों के लिए और अकाउंट्स वालों के लिए थोड़ा सा संघर्षकारी हो सकता है। हालांकि चौदह जनवरी के बाद जब सूर्य चले जाएंगे मकर राशि में तो बुध आदित्य योग का पुनः निर्माण हो जाएगा, तो निश्चित तौर पे जो है और वृद्धि होगी कर्म क्षेत्रों में और और सफलताओं के योग भी निश्चित तौर पे प्रारंभ होंगे। दाम्पत्य जीवन पूरे महीने आपके चौदह जनवरी तक तो बहुत ही अच्छे रहेंगे। चौदह जनवरी के बाद सूर्य जब मकर राशि में जाएगा तो मकर राशि शनि की राशि है और शनि भी वहां ऑलरेडी विराजमान है, तो चौदह जनवरी के बाद दाम्पत्य जीवन में परेशानियां आ सकती हैं। तो चौदह जनवरी के बाद अपने दाम्पत्य जीवन को आप अच्छे से बना करके रखिएगा। चौदह जनवरी के बाद धर्मपत्नी से मतभेद मत करिएगा। कोई भी रिश्ते अगर आना चाहते हैं या कोई भी रिश्ते से रिलेटेड आप वैवाहिक कार्यक्रम को प्रारंभ करना चाहते हैं तो आप प्रयास करिएगा कि उस रिश्तों पर ढिलाई नहीं करने का, जल्द से जल्द उस रिश्तों को आप जोड़ने का प्रयास करिएगा।
प्रेम संबंध की स्थितियों की बात करूं तो पूरे महीने बहुत ही अच्छे रहेंगे, इस पे कोई शक नहीं है। लेकिन पांच जनवरी को प्रातःकाल बुध जब चले जाएंगे मकर राशि में तो निश्चित तौर पे जो है प्रेम संबंध में भी थोड़ी सी अस्थिरताएं और थोड़ी सी परेशानियां आ सकती हैं। अतः पूरे महीने आपको अपनी वाणी पे और अपने लवर पे निश्चित तौर पे विश्वास रखना पड़ेगा। संपत्ति का लॉर्ड शुक्र जो है वह धनु राशि में प्रवेश करने वाला है, जो यह महीने आपको निश्चित तौर पर संपत्ति के विशेष योगों को दिखाता है। भूमि, मकान, वाहन के योग को प्रारंभ करेगा। केस मुकदमा रिलेटेड या प्रॉपर्टी विवाद की समस्याओं को निश्चित तौर पर शुक्र बहुत ही प्रबलता पोजीशन पे दूर करेगा। छोटे भाई बहनों से और बड़े भाई बहनों से इस महीने बहुत ही अच्छे आपके रिलेशन रहेंगे। रिश्तेदारों से भी आपको जो है विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात, सरकारी कंसाइनमेंट रुके हुए थे या सरकारी टेंडर रुके हुए थे या सरकार के लोगों से रिश्ते जो प्रशासनिक लोगों से खराब चल रहे थे, वह भी यह महीने मंगल निश्चित तौर पर सुधार का एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा है। क्योंकि संतान पक्ष का मालिक और शिक्षा स्थान का मालिक जो है वह पांच जनवरी से ही द्वादश हो जाएगा। कितना भी हो तो त्रिकोण अधिपति कहीं भी बैठते हैं तो अशुभ फल तो नहीं देते हैं, लेकिन अगर पापी ग्रह साथ में विराजमान हो जाए या शत्रु ग्रह साथ में विराजमान हो जाए तो परेशानियां बढ़ती हैं। तो जब बुध द्वादश स्थान में विराजमान होगा तो निश्चित तौर पे थोड़ी सी पेट की समस्याएं, शिक्षा में थोड़ी सी बाधाएं और साथ में जो है उन लोगों की नौकरियों में बाधाएं उत्पन्न होंगी जिन लोगों का नौकरी में सरकारी कर्म क्षेत्र वालों के लिए, प्राइवेट क्षेत्र वालों के लिए किसी प्रकार का टर्मिनेशन हो चुका था या किसी प्रकार का जो है सस्पेंड की स्थितियां भी आ चुके थे, तो उन लोगों के लिए निश्चित तौर पे थोड़ी सी समस्याएं हो सकती हैं। तो आपको मैं यही बोलूंगा कि कुंभ लग्न और कुंभ राशि वाले आपको जो है इन सभी क्षेत्रों में सावधान रहना है। स्वास्थ्य आपका जो है पूरे महीने थोड़े सिर दर्द और पेट संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकते हैं। केस मुकदमा से रिलेटेड आपको पूरा महीना सावधान रहना है, किसी प्रकार का विवाद में नहीं पड़ना है, किसी प्रकार के लिटिगेशन में नहीं पड़ना है। प्रिय कुंभ लग्न और कुंभ राशि वाले, जनवरी माह का संपूर्ण राशिफल मैंने आपको बताया है। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। अतः चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आऊंगा आपके पास नेक्स्ट मंथ में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी को लेकर के फरवरी का राशिफल के अन्य वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ईश्वर से मैं यही कामना करता हूं। धन्यवाद।